Hello guys, welcome back to exam focus. आपके रिक्वेस्ट पे ये सेक्शन वाइज करंट अफेयर्स जो मैं चला रहा हूँ उसका ये एक सेगमेंट है। स्पेस या अंतरिक्ष में पिछले छः महीने में जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ आए हैं उस पर आज हम बात करेंगे। इम्पोर्टेंट फैक्ट्स भी हैं, इमेजेस भी हैं और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी हैं। कुछ लोगों का कल एग्ज़ाम है, कल या परसों, तो रिक्वेस्ट कर रहे थे, इसलिए मैंने आज अपना टाइम निकाल कर इस वीडियो को आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिक्स का वीडियो आने वाला है, सो उसके लिए थोड़ा वेट कीजिए। दो दो दिन पर मैं कोशिश करूँगा अपलोड कर देने का, और फिर स्टेट वाइज जो करंट अफेयर्स है उसको भी मैं डालने की कोशिश करूँगा। चलते हैं पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट पे जो इस वीडियो के शुरू में आपको जानना चाहिए, परम बिंदु जिसको कहते हैं, इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, उसको आज अभी हम देखेंगे। पहले इंडियन नेशनल कमेटी गठित किया गया था, मतलब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये इसरो कैसे स्टैब्लिश हुआ, मतलब कब हुआ, इंपॉर्टेंट डेट से ये स्टैटिक जीके का पार्ट है, मतलब दो तीन पॉइंट, तो उसको ध्यान रखिएगा। जिसको कहते हैं, जो पहला पॉइंट आपके सामने दिख रहा है, इसको कहते हैं हम इनकोस्पार, I N C O S P A R, मतलब Indian National Committee for Space Research, जो कि स्टैब्लिश किया गया था 1962 में। अच्छा, जो हिंदी में देखते हैं उनके लिए आगे क्वेश्चन सारे हिंदी में भी हैं, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, और क्योंकि जगह नहीं था लिखने का इसलिए मैं बस एक ही लैंग्वेज में यहाँ पर ऑप्ट कर रहा हूँ। और इसरो का गठन किया गया, Indian space of research organisation का गठन किया गया 1969 में, और इसने इनकोस्पार को ओवरटेक कर लिया। फिर विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का जो हेडक्वार्टर कह सकते हैं या कहाँ पर सिचुएटेड है, तो तिरुवनंतपुरम केरला में है, ठीक है। ये सब विंग्स हैं इसरो के, और जहाँ से इसरो का पार्ट्स बनता है या अलग अलग सिस्टम जो कह सकते हैं आप, प्रोपल्शन सिस्टम है, different type of fields are there, अलग अलग फील्ड्स हैं। तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो है वो तिरु तिरुवनंतपुरम में है, और इंडिया का लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम, ठीक है, वो दो जगह पर है, एक तो बेंगलुरु में और दूसरा तिरुवनंतपुरम केरला में। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आपको ध्यान रखने वाला ये है कि इसरो के चेयरमैन जो इसी साल बदले थे, के शिवान इसरो के चेयरमैन हैं। दूसरी बात, इससे पहले के शिवान रिप्रेजेंट कर रहे थे विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर को, वहाँ पर जगह खाली हो गया क्योंकि वो इसरो के चेयरमैन बन गए, तो फिर एस सोमनाथ को विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का डायरेक्टर बना दिया गया। अब लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम जो पूरा है, ये जो बैंगलोर और तिरुवनंतपुरम में है, उसके चेयरमैन हैं एन नारायण, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, आप इस पिक में गेस कीजिएगा कौन है। अच्छा चलिए, अब तक आप गेस कर चुके होंगे। देखिए, ये एक विक्रम साराभाई हैं और एपीजे अब्दुल कलाम है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम और डॉक्टर विक्रम साराभाई। अब ये उस समय का पिक्चर है जब इनिशियली इंडिया का स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हो रहा था, या मतलब शुरुआती दौर में था।
अब हम चलेंगे क्वेश्चंस की तरफ। ISRO's first sun mission to take off in 2019 is named as. तो इसरो, इसरो का पहला सूर्य मिशन का नाम क्या है जो 2019 में होने वाला है? उसका नाम है आदित्य, आदित्य एल वन। ये अगले साल लॉन्च किया जाएगा इसरो के द्वारा और करीब 15 लाख किलोमीटर अर्थ के ऑर्बिट से दूर इसको प्लेस किया जाएगा। लैंग्रेंगियन पॉइंट कहते हैं जो अर्थ और सन के बीच में है, मतलब पृथ्वी और सूर्य के बीच में लैंग्रेंगियन पॉइंट, इसको एल वन, इसीलिए यहाँ पर एल वन दिया गया है, आदित्य एल वन, ठीक है। और वहाँ से ये अर्थ को भेजेगा सूर्य के फोटोग्राफ्स, जो सूर्य का बाहर का लेयर है, क्रोमोस्फेयर और सोलर स्टॉर्म्स जो वहाँ पर, अ, स्टॉर्म्स उठती हैं, ठीक है, अ, सूर्य के अंदर, और इससे वेदर प्रिडिक्शन में भी फ़ायदा मिलेगा। और ये डायनेमिक, अ, मतलब डायनेमिक नेचर पड़ेगा सन का। तो अच्छा हाँ, मैग्नेटिक फील्ड के बारे में भी पता, जो सन का मैग्नेटिक फील्ड है वो भी पता चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 400 के जी का है, तो ये सब कुछ आप अगर अब तक पढ़ लिए होंगे तो ठीक है, चेक कर लेना आप, आपके लाइक कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर तो। ओ ओ नो, ये सेकंड क्वेश्चन है। हाँ, गॉफेन 11 या गॉफेन आप एग्जैक्टली प्रोनाउंस करते हो G A O F E N 11 is a high resolution earth observation satellite launched by which country? किस कंट्री के द्वारा गॉफेन उच्च संकल्प I mean मैं सही पढ़ रहा हूँ, उच्च संकल्प पृथ्वी अवलोकन उपग्रह किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया है? ठीक, ये एक high resolution earth observation satellite है बेसिकली, जो कि चाइना लॉन्च करा है। और चाइनीज लैंग्वेज में इसको मतलब गॉफेन का मतलब होता है हाई रेजोल्यूशन, ठीक है। तो उच्च संकल्प शायद हिंदी में, मैं एग्जैक्ट बहुत ज़्यादा प्योर हिंदी भी नहीं जानता हूँ, इसलिए मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता हूँ, और इसलिए मैं इंग्लिश जैसा यूज़ करता हूँ, मेरे लिए थोड़ा सा कंफर्टेबल ज़्यादा होता है। चाइना की जो एकेडमी स्पेस टेक्नोलॉजी की सी ए एस टी जिसको कहते हैं, उसने इसको डेवलप किया था। और इसका काम बेसिकली होगा कि लैंड सर्वे या अर्बन प्लानिंग, एग्रीकल्चर, खेती वगैरह के बारे में, डिज़ास्टर रिलीफ के बारे में संदेश भेजना, ठीक है, ऑब्जर्वेशन करना, इन सब चीज़ों के लिए ये है। और एक और बात यहाँ पर आपको बता दूँ, जो बिल्ट वन रोड है, कौन सा इनिशिएटिव था यार, मैं बोल, बेल्ट रोड इनिशिएटिव जो था चाइना का, जिससे चाइना मतलब ईस्ट एशियन से लेकर यूरोप तक पहुँच कर पाएगा चाइना, तो उसके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा इसका जो ऑब्जर्वेशन है। और 700 किलोमीटर धरती से ऊपर इसको प्लेस किया जाएगा। मूविंग अहेड, तो कौन कंट्री लॉन्च करी, कौन कंट्री जियोफेन 11 लॉन्च करी, तो चाइना।
How many satellites did PSLV C40 carried in a single launch? पहली लॉन्च में इस PSLV C40 ने कितने उपग्रह प्रक्षेपित किए थे, ठीक है, प्र, या प्रक्षेपण किए थे, ठीक है। ये क्वेश्चन हमने किया था जनवरी में, मुझे याद है, और बहुत बड़ा न्यूज़ था। इकतीस सैटेलाइट भेजा था P S L V C forty ने, इंक्लूडिंग कार्टोसैट जो इंडिया का सैटेलाइट था, और अलग कंट्रीज जो इसमें इंक्लूड किए गए थे वो थे United States of America, Finland, South Korea और फ्रांस, कनाडा और यूके। ये सारे कंट्रीज जिसमें सबसे ज़्यादा सैटेलाइट्स थे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के 19 with Finland 1, South Korea 5, France के का एक सैटेलाइट था और कनाडा और यूके का भी एक एक सैटेलाइट था। टोटल इकतीस सैटेलाइट थे, ठीक है। और कम करीब ये 500 किलोमीटर धरती के सतह से ऊपर प्लेस किया गया था। श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से इसे लॉन्च किया गया था। और अकेले कार्टोसैट जो इंडिया का सैटेलाइट था, कार्टोसैट 2, उसका वजन था 710 किलो, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंस क्या था? सबसे बड़ा न्यूज़ जो यहाँ पर था कि वो हंड्रेड सैटेलाइट था इसरो का, और ये काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन देगा लैंड को लेकर, ज्योग्राफिकल कंडीशंस को लेकर, ठीक है। इसका ये ऑब्जेक्टिव था। तो ये कौन था? P S L V C forty India का सबसे बड़ा सैटेलाइट कार्टोसैट 2 इसमें गया, और अलग अलग कंट्रीज में सबसे ज़्यादा कैरी करने वाला था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का 19 satellite. Now ISRO launch G sat seventeen satellite from, किस जगह से इसरो ने जी सैट सेवनटीन सैटेलाइट को प्रक्षेपित किया या उपग्रह को लॉन्च किया? आई मीन यहाँ पर पूछा गया कि लॉन्च करने का, तो प्रक्षेपण के बाद मैं नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, प्लेस करने का मतलब होता है वो। अब जिस जगह से जी सैट सेवनटीन किया गया वो था फ्रेंच गुयाना, और एरियान स्पेस रॉकेट जो है कोराउ, इस मेन जगह जो था K O U R O U Kourou, ठीक है, जो कि एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है और करीब 3470 किलो से ऊपर इसका वजन था। तो ये हुआ था फ्रेंच गुयाना से। नाम याद रखिएगा कौन सा, जी सैट सेवनटीन। आमतौर पे हम श्रीहरिकोटा फट से मार देते हैं क्योंकि इंडिया का सैटेलाइट है। Now NASA launch which satellite from planet for planet searching operation. दूसरे ग्रह को की खोज के लिए नासा ने एक मिशन लॉन्च किया, एक आ, उसके लिए आई मीन लाइफ को खोजने के लिए दूसरे ग्रह पर, और इसका नाम क्या था, ठीक है, कौन से सैटेलाइट को भेजा गया था, तो ये था टेस। टेस का फुल फॉर्म है ट्रांजिटिंग एक्सोप्लैनेट सर्वे सैटेलाइट। ये लिखा हुआ है यहाँ पर ट्रांजिटिंग एक्सोप्लैनेट सर्वे सैटेलाइट। तो ये एक सर्च अभियान करेगा और अप्रैल 18 को ये लॉन्च किया गया था और 25 जुलाई से कह रहे थे, मैं एग्जैक्टली अभी 25 जुलाई वाला मुझे पता नहीं कि आया कि नहीं, बट इसका ऑपरेशन शुरू होना था 25 जुलाई से और अगस्त महीने में ये पहला सैंपल मतलब अर्थ पे भेजेगा, ठीक है। करीब कह रहे हैं कि हज़ार प्लैनेट से ऊपर ये खोजेगा और पॉसिबिलिटी ऑफ लाइफ चेक करेगा वहाँ पर कि लाइफ एग्जिस्ट करता है या कर सकता है या नहीं कर सकता है। तो ये है नासा का टेस, यानी कि transiting exoplanet survey satellite. What is the name of world heaviest communication satellite launched by SpaceX? तो स्पेस एक्स के द्वारा लॉन्च किया गया सबसे हेवी सैटेलाइट का नाम क्या है? तो इसका नाम है Telstar 19 Vantage, V A N T A G E satellite. इसका वजन पता है कितना है? 7000 किलो। और, और यहाँ पर मेरे पास कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ही आपको बताने के लिए मैं चलता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ, इसका ऑब्जेक्टिव एक बात जान सकते हैं कि इंटरनेट कनेक्टिविटी को लेकर कुछ था। ये जो ब्राज़ील कनाडा वाला रीजन में वहाँ पर इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छा, इनफैक्ट जो कनाडा का नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ तक इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छा करना। तो name of satellite is Telstar 19 Vantage, ठीक है, launched by SpaceX. Now which social network giant will launch satellite named Athena in 2019? Athena नामक सैटेलाइट कौन सा सोशल नेटवर्किंग साइट लॉन्च करेगा? अभी अभी जस्ट हमने कुछ दिन पहले भी इसको डिस्कस किया था, बट ये क्लस्टर है इसलिए यहाँ पर डिस्कस करना जरूरी हो गया। फेसबुक ने लॉन्च किया है और इंटरनेट कनेक्टिविटी फेसबुक पहुंचाएगा कहाँ पर? तो रूरल एरियाज में। As already discussed this question is, so we move ahead. What we have next? Recently ISRO has test, I mean यहाँ पर टेस्टेड होना चाहिए, नहीं टेस्टेड होगा यहाँ पर, tested high thrust engine to improve payload capability, what is its name? तो इसरो ने अभी एक इंजन टेस्ट किया और किस लिए किया? अपने पेलोड की कैपेसिटी या कैपेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। तो उसका नाम क्या है? क्षमता की सुधार के लिए जो टेस्ट की गई इंजन के, इंजन का, तो उस इंजन का नाम क्या है? उस इंजन का नाम है विकास। और एक सौ पंचानवे सेकंड का ये टेस्ट था, मतलब तीन सेकंड और पंद्रह मिनट, आई मीन तीन मिनट और पंद्रह सेकंड, ठीक है। और इससे इसका जो मकसद था चार हज़ार किलो और उससे ऊपर के सैटेलाइट को अंतरिक्ष में प्रवेश कराना, ठीक है। तो ये इसका मकसद था। और इसरो अभी एम के थ्री सीरीज़ का भी इंजन यूज़ करता है और अभी बेटर रिप्लेसमेंट खोज रहा है कि उस इंजन को रिप्लेस करके क्या विकास को यूज़ किया जा सकता है as a safer cryogenic engine और नॉट। तो answer is Vikas.
Real old ball is a newly discovered moon of which planet. अभी ये पता नहीं, ये मुझे लगता है एग्जाम में जब आपको देंगे तो रियल लिख कर देंगे ऐसे रियल ऐसे करके, ठीक है। तो रियल ओल्ड बॉल एक न्यूली डिस्कवर्ड प्लैनेट है, किसका है? तो 12 नए मून डिस्कवर किए गए हैं जुपिटर के, और उसी का एक मून का नाम दिया गया है real old, real old ball, ठीक है। और अब जो संख्या है शायद 79 हो गई एग्जैक्टली, तो टोटल 79 अब हो चुके हैं, I mean the moons of, और किसी पूरे सोलर सिस्टम में सबसे ज़्यादा सैटेलाइट, नेचुरल सैटेलाइट भी जुपिटर के हैं। एक क्वेश्चन स्किप हो गया। Israel announced unmanned moon mission in 2019, what is the name of mission? Important question मुझे लग रहा है ये। और जो मिशन लॉन्च करने वाला है इसराइल इस साल, आई I mean mean, अगले साल, इस साल कह रहे थे इस साल दिसंबर में होना है, लेकिन फिर लगता है शायद ये पोस्टपोन हो गया और अब ये होगा अगले साल, और अगले साल के फर्स्ट हाफ में ही होगा, जनवरी फरवरी के आसपास। स्पैरो नाम से ये मिशन लॉन्च किया जा रहा है और इसराइल भी अब चाँद मिशन में शामिल होने वाला कंट्री बन गया है, ठीक है। और आपको बता दूं कि ये Falcon F A L C O N Falcon 9 rocket के द्वारा ये लॉन्च किया जाएगा। और ऑब्जेक्टिव यही है कि मैग्नेटिज्म को पढ़ना, और इसराइल अपना झंडा भी इस बार फहराने वाला है चाँद पर, ठीक है। अब तो एक झंडा भी जाएगा इसराइल का। और इसराइल की जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम है S P A C E I L, space I L कह सकते हैं आप, ठीक है। अदर इंपॉर्टेंट मिशन जो आप ऑप्शन में देख रहे हैं, स्पैरो तो इसराइल का है, लेकिन बहुत सारे मिशन आ रहे हैं चाँद को लेके, जैसे एलिना, एलिना जर्मनी लॉन्च करने वाला है, तो ये नोट्स बना के लिखने आपको काफ़ी काम आएगा। और चेंज 4 चाइना लॉन्च करने वाला है रिसेंट, बहुत आगे अभी कुछ ही दिन में चाइना लॉन्च करेगा। फैल्कॉन कुछ नहीं है, ये एक रॉकेट है, और फैल्कॉन चेंज 4 और चेंज 5 दोनों चाइना लॉन्च करने वाला है अगले साल। एक तो सुन रहे हैं, सुन रहा हूँ कि चेंज 4 शायद दिसंबर में लॉन्च होने वाला है, बट डेट कंफर्म नहीं है मेरे पास। Moving ahead, what is the name of world lightest satellite which is to be launched by NASA? दुनिया का सबसे हल्का सैटेलाइट, और ये सैटेलाइट कहीं और नहीं, हाँ ये इंडिया से बना हुआ सैटेलाइट है जिसका नाम है जय हिंद वन एस। तमिलनाडु के फर्स्ट ईयर के कॉलेज के स्टूडेंट्स ने, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स ने, हिंदुस्तान कॉलेज शायद नाम है उस कॉलेज का, और वहाँ के स्टूडेंट्स ने ये बनाया है। और इसका जो बाहर का मटेरियल है थ्री डी प्रिंटेड टाइप का है, मतलब ये थ्री डी प्रिंटिंग किया हुआ है इस पर। और इसकी जो केसिंग है बाहर की, नाइलो कह रहे हैं नाइलॉन से बना हुआ है, और पी एल ए कोई मटेरियल होता है उससे बना हुआ है। और इससे पहले जो था वो सैटेलाइट भी इंडिया का था, मतलब इसी जगह से एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया जाता है तो उसमें सेलेक्ट किया गया था, और 2017 वाला भी तमिलनाडु का ही था जो कि 64 ग्राम तक का था। अब ये वाला सैटेलाइट है 33 ग्राम्स का, जस्ट लगभग आधा, ठीक है। जय हिंद वन एस नाम याद रखिएगा। रेस्ट ओके, क्वेश्चन छूट गया। I R I R N S S I R N S का मतलब होता है रीजनल नेविगेशन सैटेलाइट, और ये किसको रिप्लेस किया, मतलब इसरो ने भेजा था I R N S, I R N double S one L ने किसको रिप्लेस किया, तो वन ए सीरीज के सैटेलाइट को रिप्लेस कर दिया। ठीक है, तो याद रखिएगा ये बस एक सिंपल सा क्वेश्चन और उसका सिंपल सा आंसर। और कभी गूगल आप कर सकते हैं अगर extra information I R N S double one L के बारे में आपको ज़्यादा जानना है तो। वंस अगेन ये श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया था। अब चलता हूँ आगे। गोफेन 5 या Gaofen 5 launched by China is dedicated for, किस चीज़ के लिए G O F N five satellite China ने लॉन्च किया था? क्या वो नेविगेशन था, पॉल्यूशन था, सुनामी या अर्थक्वेक? तो ये पॉल्यूशन के लिए लॉन्च किया था चाइना ने। जियोफेन 11 अभी हमने पढ़ा, ये जियोफेन 5 है और इससे एयर पॉल्यूशन को मॉनिटर किया जाएगा। और इसमें मार्च फोर सी रॉकेट लगा हुआ है। कह रहे हैं इसका आठ साल इसका स्पैन होगा लाइफ का। आमतौर पे आप ज़्यादातर सैटेलाइट्स का देखिएगा, नेविगेशन वाले जो रहते हैं उसके पंद्रह साल के लगभग लाइफ स्पैन रहता है और ये वाला का आठ साल है। तो ये पहला सैटेलाइट चाइना के द्वारा डेवलप किया हुआ था जो कि एयर पॉल्यूशन को लेकर था। और ये जो प्रोजेक्ट है G O F N Gaofen five eleven, ये जो पूरा सीरीज़ है वो दो हज़ार दस में शुरू किया था चाइना ने। खैर ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि पॉल्यूशन के लिए था। कौन सा था? Gaofen five. World smallest rocket ever to carry satellite has been designed and launched by which country? दुनिया के किस देश ने सबसे छोटा रॉकेट का डिज़ाइन और लॉन्च किया है और जो कि उपग्रह ले जाने के काबिल है? तो ये है जापान। अभी ये भी हमने किया था, इसी साल का न्यूज़ है, सा, सारा इसी साल का है। एक एक न्यूज़ जो मैंने डिस्कस किया था कुछ वो था, बस इसमें एक न्यूज़ 2017 का है, बाकी सारे 2018 की न्यूज़ है। तो जे ए एक्स ए मतलब जापान की, जिसको कहते हैं एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी, उसने ये चीज़ किया, आई I mean ये रॉकेट डिज़ाइन किया। इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव था कि मतलब जो कॉस्ट है सैटेलाइट ले जाने का उसको कम किया जाए, तो छोटा साइज़ का रॉकेट उन्होंने डिज़ाइन करने का सोचा और आ, जो सैटेलाइट ये लेकर गए थे उसका नाम था Tricom one R, T R I C O M one R, जो कि सिर्फ तीन के जी का था। और इसके बाद कौन सा क्वेश्चन है, अच्छा ये कहाँ चला गया, वन लाइनर है दो तीन। तो इसरो ने टेस्ट किया था पैड एबॉट। अब आपको पता ही है कि इसका काम क्या होता है पैड एबॉट का। वो जो केस हुआ था, हाँ याद आया, कल्पना, तो उनका जैसे एक्सप्लोड हो गया था स्पेस में, और उस चीज़ को रोकने के लिए मतलब किसी भी तरह का इमरजेंसी आए तो ये अलग हो जाएगा सिस्टम पैड एबॉट, और फिर जो भी लोग हैं उनकी लाइफ बच पाएगी। बस इसीलिए ये टेस्ट किया गया और ये सक्सेसफुल टेस्ट कंडक्ट किया इसरो ने। Now Airbus Defence and Space launched S E S twelve satellite for D T H connectivity. तो बस याद रखिएगा जो ये जो डी टी एच कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए ये किया गया है, मतलब एयरबस डिफेंस स्पेस ने इसको बनाया है। और डायरेक्ट डी टी एच का फुल फॉर्म तो पता नहीं है आपको, डायरेक्ट टू होम ब्रॉडकास्टिंग के लिए, ठीक है। कह रहे थे कहीं मैं पढ़ रहा था, मैं इस डेटा का श्योरिटी नहीं देता हूँ, हंड्रेड थाउजेंड चैनल आप सस्ते दाम पे देख पाएंगे, कुछ इस तरीके का था। So thank you guys for watching this video. I hope ये थोड़ा सा तो हेल्प करेगा किसी भी एग्ज़ाम में आने वाले। और इकोनॉमिक्स और जो साइंस टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस हैं रिमेनिंग, और वो मैं जल्दी अपलोड करूँगा, साथ में जो स्टेट वाइज करंट अफेयर्स हैं उसको भी। So keep watching exam focus. Thank you.